आप लोगों का स्वागत है आज एक नई टेक्निक के उपर उस टेक्निक को बोलते हैं नियावा की टेक्निक यह टेक्निक है फॉरेस्ट लगाने की आप एक छोटे सी जगा के अंदर फॉरेस्ट लगाने के ज़रूरत क्यों है यह आप लोग पाग सभी जानते होंगे दुनि कि यह यह यहिए से खत्म होते जा रहे हैं उतनी ही slow speed से हो बढ़ते भी जरुआ हैं तो उसको जल्दी से जल्दी grow करने के लिए और जो भी इसके फायदे वाले हैं उसको multiple और multiply करने के लिए उसको और ज्यादा तेज़ी से बढ़ाने के लिए एक यह तो उसके जो एक्सपर्ट हैं, यहां पर मैं आपको मिलवाना चाहूंगा, बाबा बलजी सीजी के, वो आपको इस मियावर की टेक्निक के बारे में बताएंगे, उन्हें ने एक मिनियेचर फॉरिस्ट यहां पर लगाया हुआ है, जो कि सीविया रोट पफिंडा के पास में है, जिसको बाबाजी आपको फ्री में कंसल्टेशन देंगे, तो मैं ओटू बाबाजी, मैं बाबाजी से दाखास करना चाहूंगा, मैं पूछना चाहूंगा कि बाबाजी इसके अंदर जो जितनी स्पीसिज हैं अलग-अलग, वो कितनी लगी होंगी, थेंक्यू, पात है ता यहां यहां जो पकðन है खोफाध क्ज़न मुन्हाँ आपना केतनी भी लगा सक्ला जो एविलेबल नी यहां पारी में तता है करहा छाली से करीब लग और पलासी होगी उससे, ज 차बा भी ओ सकता जो हम लोग लगा लिए बिलेबल रहती है पर इसमें एक अन्या रहती है क्या प्रद में प्राइयंजी यह चल्या श्रथीं अड़्वर्य ना यहां दोपतो कमने नहीं दोप सब्सक्थतें उसे इूसे जी है और इसका क्या रहता है कि इसमें वारीे बहुत काम आती है और एक दूसरे की माधश करते हैं जो बुमारी को बचाने के लिए ऐसा इस टकनीक में बताया जाता है इस टकनीक के साथ एक तो बड़ी है होता है कि जड़े जंगल है हम लोग ऐसा मानते कि 9-10 महीने में पूरा जंगल का रूप ले लेता है और दूसरी बात है इस टकनीक से लगाने के लगाने से कैसा होता है है कि इसी जड़ी ग्रोथ है बहुत ज्यादा होती है आम जो रटीन में पहुत लगता है उससे क्रीवन क्रीवन दस गुना ज्यादा होती है और यह डार्क ग्रीन भी होते हैं आपका क्या जो भी है उसमें बहुत बढ़िया इनकी क्युल्टी रहती है उसका इसका बढ़िया एक और बात है कि इसको कम से कम जगा में ज्यादा से ज्यादा लगा सकते है ठीक है इसके अंदर जो डेंसिटी होती है प्लांटेशन की अबर जो नार्मल प्लांटेशन लगता है जिसा कि गवर्मेंट से लगवाए जाते हैं तो उसके अंदर हम पांच फिट मिनिमम एक डिस्टन्स रखते हैं पांच से दस फिट तक का दूरी रखते हैं कि पेड़ों को इतना दूर लगाएं तो जो वह अके प्लांटेशन एकडम डेंसिटी में लगा जाते हैं ठीक है और वह एक दूसरे को प्लांट सहरा देते हैं और यूंकि एक छोटे से एरिया में ज्यादा से ज्यादा इस पीसीज लगाई जाती है तो आप जानते हैं कि जब एक इस पीसीज का जो फायदा होता है वह उन दूसरी बात कि नैचर ने कभी भी जनतुओं को पोधों से अलग नहीं किया जब पहले पेड़ आये हैं पहले वनस्पति आई है पहले प्लांट किंग्डम आया तभी एनिमल किंग्डम आया है तो जो सिंबॉइसिस में रहने का जो वजूद है लोगों का वह तो यहां प बाद में आपको इसको इरिगेट करने की बहुत कम जरूद होती है वह साफ नहीं करते हैं तो ब्यास जी आप अपना पूरा नाम फिर से बताईए मेरा नाम श्रीदर वियास है और मैं इंवर्मेंट का लिगल प्रेक्टिशनर हुआ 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 है तो इसमें आप थोड़ा सा ओवर्वियू इसमें बताईए कि लीगल फेक्टर्स इसमें क्या रहते हैं इन्वार्मेंट से जुड़े अक्टिविटीज में इसके अंदर अभी बायो डाइवर्सिटी नाम की चीज आ रही है बायो डाइव सब्सक्राइब के लिए एक बहुत बड़ा मंदीर है तो इसलिए मैं सबसे अपील करता हूँ और बाबाजीब अपील करते हैं जो जो भी एक छोटे से एरिया में शुरुआत करना चाहते हैं आप अपनी शाधी के उपर आप अपने किसी घर के अंदर किसी बुज़ूर्ग के चले जाने के याद में या किसी बच्चों की बस् सब्सक्राइब के अंदर एक मियावा की प्लांटिशन लगाएं एक फॉरेस्ट लगाएं और उसको हमेशा हमेशा के लिए कायम करें ठीक है यह श्रिदर व्यास जी आपने जो फाइनली मैसेज दिया है सारी सुसाइटी के लिए यह बड़ा एक्सिलेंट बहुत ही ऑसम ब सब्सक्राइब करते हैं जितनी भी जाए कैसा को जितनी भी द्रेश्टी गोचर स्रिष्टी